दोस्तों नमस्कार, मैं हूं सुमित शुक्ला और दोपहर के एक बज रहे हैं। विज्ञान और तकनीकी पर आधारित विशेष सत्र में आप सभी का स्वागत है। ये कार्यक्रम वस्तुतः आपको ऐसे महत्वपूर्ण बिंदुओं से अवगत कराता है जो विज्ञान और तकनीकी से जुड़े होते हैं और उन पहलुओं पर हम आपके साथ साप्ताहिक परिचर्चा करते हैं। इस पूरे सप्ताह की सबसे महत्वपूर्ण सुर्खी जो रही है, उस सुर्खी पे अगर हम नजर डालें तो अभी कल ही वो निकल करके आई। यूक्रेन और रशिया विवाद एक ऐसा महत्वपूर्ण मामला जो आज के सबसे हॉटलाइन में बना हुआ है। लगातार युद्ध जारी है और यूक्रेन प्रतिरक्षात्मक रवैया अपनाए हुए है और उस रवैये के आधार पर वो रूस की सेना, जिसे ऐसा अनुमान था कि वो दो से तीन दिनों के भीतर भीतर कीव पर अपना रुख अख्तियार कर लेंगे या उस पर आक्रमण करके उसे हासिल कर लेंगे, तो ऐसा नहीं हो पा रहा है, बल्कि दोनों सेनाएं एक तरीके से युद्ध कर रही हैं। हालांकि युद्ध वो ऐसा युद्ध नहीं है कि जहां पर हम देख पा रहे हैं कि परस्पर बहुत व्यापक तरीके से वो एक तरीके से रूस का ऐसा मानना है, रूस का कहना है कि वो एक सैन्य कार्यवाही है, ना कि युद्ध है, और दुनिया की मीडिया को ऐसा मानना है कि वो युद्ध है। खैर जो भी है, उस मसले को आगे बढ़ाते हैं। तो कल ही कल रूस के प्रधानमंत्री यानी कि पुतिन साहब ने कह दिया कि हमारे जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो रेडी टू फायर है, यानी कि उनको हमने ऑन मोड पर रख दिया है और कभी भी हो सकता है। बेलारूस ने कह दिया कि हमारी धरती पर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। जापान ने अमेरिका को कुछ सलाह दे दी कि आइए हमारे यहां से परमाणु बम को आप स्थापित करिए। यानी करीब करीब जो मामला, जो मोड़ बिल्कुल आ, दुनिया की मीडिया को या दुनिया के राजनीतिक विश्लेषण थे उनको यह था उनके मन में कि नहीं, कभी रूस यूक्रेन पर युद्ध नहीं करेगा, वो खाली बातें कहनी हो रही है। तो उस मामले को धता बताते हुए रूस ने पलक झपकते या अगले ही दिन यूक्रेन पर अपने तमाम तरह के बमवर्षक विमान और साथ ही साथ उनके टैंक उनके शहरों में उतार दिए। तो करीब करीब वो मामला भी कैंसिल हो गया। मेरे पीछे रूस और यूक्रेन का नक्शा है और रूस ने यूक्रेन के कुछ हिस्सों को एक स्वतंत्र राष्ट्र के तौर पर घोषणा दे दी। यानी करीब करीब वो जो नाटो और कहीं न कहीं रूस का जो विवाद है वो आप सब कुछ जानते हैं, उस मसले के तहत हम नहीं जाएंगे, वो अंतर्राष्ट्रीय संबंध हो गया। हमारा आपका जो आज का संबंध है, आप आज की बातचीत करने का जो एक व्यापक अवधारणा है उसको लेकर के है कि आखिर जो जनसंहारक युद्धास्त्र हैं जिनकी बातचीत चल रही है और इस युद्ध में भी आखिरकार एक मोड़ आ ही गया जनसंहारक युद्धास्त्रों का कि हम इसका उपयोग कर डालेंगे अगर चीजें बेहतर नहीं हुई तो, अनुमान हमारे हमारे अनुमान के अनुरूप चीजें नहीं बढ़ी तो रूस ऐसा मान चला है कि हम इन युद्धास्त्रों का उपयोग कर ही डालेंगे। तो करीब करीब इन सभी बातों को लेकर के आज हम आपके साथ परिचर्चा करने वाले हैं। तो एक बार इस सत्र को थोड़ा सा शेयर कर लेंगे, जिससे कि हम अपनी पहुंच या अपनी बात और लोगों तक बना सकें और उनको समझा सकें कि आखिर जो जनसंहारक युद्धास्त्र होते हैं वो क्या होते हैं और कैसे वो काम करते हैं। तो चलिए एक बार थोड़ा सा इस सत्र को शेयर करेंगे दोस्त, जिससे कि आप इस अवधारणा को, इस बात को उन लोगों तक पहुंचाएं हम कि सबको बता सके आखिर मामला क्या है, ठीक है ना। चलिए तो इसी पर बातचीत करने वाले हैं। ये मेरे पीछे एक फोटोग्राफ्स है जो ये दिखाई जा रहा है कि पुतिन साहब ने अपने एटॉमिक वेपन्स को, या यूं कहा जाए कि वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन को रेडी करने की बातचीत कर रहे हैं। मेरे पीछे कुछ और युद्धास्त्र की कुछ ऐसी चित्र के बाद या इस तरह के फोटोग्राफ्स दिख रहे हैं जो इसकी भयावहता को दिखाने में काफी ज्यादा असर डालते हैं। आप देख पा रहे हैं कि जो जनसंहारक युद्धास्त्र होते हैं इन्हीं पर हम चर्चा करेंगे और आपके मेंस को लेकर के और आपके पीटी को लेकर के यहाँ से क्या बातें हो सकती हैं उन पर बातचीत करेंगे। अमूमन ये कहते हैं ना कि जब टॉपिक छिड़ा ही है तो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं आप, तो उस टॉपिक को लेकर के हमें पढ़ना होता है, इसके बारे में समझना होता है। दोस्तों, जनसंहारक युद्धास्त्र की जब बात आती है, जब इस पर कोई मसला आता है, तो दो तारीखें बड़ी महत्वपूर्ण है। एक तो 6 अगस्त 1945 और दूसरी तारीख है उसके ठीक तीन दिन बाद 9 अगस्त 1945। ये दो तारीख जापान के उस दिन या उस काले दिन का एक, एक ही स्याह याद है जिसको लेकर के अभी भी घाव भरे नहीं है। अमेरिका ने या अमेरिका के बमवर्षक विमान ने 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी में दो बम गिरा दिए और दोनों बम परमाणु बम थे। और इनकी विभीषिका के दृष्टिकोण आप अगर देखेंगे तो हमारे पीछे फोटोग्राफ्स आपको दिख रहा होगा। ये ब्लैक एंड व्हाइट में फोटोग्राफ्स जो ये दिखाने के लिए पर्याप्त हैं कि जो जनसंहारक युद्धास्त्र होते हैं वो क्या होते हैं। और आज रसिया यूक्रेन पर उनके जनसंहारक युद्धास्त्रों को लेकर के या परमाणु बम के तरह मिसाइलों को लेकर के रेडी करने के लिए बात कर रहा है, तो हमें यह समझना होगा कि इनकी विभीषिका क्या होती है। उस विभीषिका को समझने के लिए 6 अगस्त और 9 अगस्त की जो दिशा दृष्टिकोण उनको समझने के लिए इतना पर्याप्त है। जो फोटो आप देख पा रहे हैं ये फोटो हिरोशिमा और नागासाकी की है, जहां पर एटॉमिक बम पहली बार और आज के दौर में अंतिम बार, इसके अलावा और कहीं भी परमाणु बम का उपयोग नहीं किया गया है, गिराए गए थे। आप इन फोटोज को देख रहे हैं कितनी ज्यादा भयावहता और व्यापक स्वरूप इसका दिखाया जा रहा है। तो इसी तरीके से हम सभी लोग वापस आएंगे और बातचीत करेंगे कि आखिर जो नाभिकीय या जनसंहारक युद्धास्त्र होते हैं ये क्या होते हैं, कितने घातक होते हैं। बेसिकली अगर बातचीत की जाए कि ना तो कोई ये सच्चाई है कि भले ही राजनीतिक पंडित या तमाम तरह के जो जानकार हैं, विश्लेषक हैं, ये जानने में भूल कर गए कि रसिया यूक्रेन पर कभी हमला नहीं करेगा, लेकिन ये सच्चाई है कि रसिया कभी भी एटॉमिक बम का उपयोग तो नहीं कर सकता है। क्योंकि मामला ये होता है ना कि जो विकिरण होता है एटॉमिक का, क्योंकि आप नक्शे में अगर देखेंगे, थोड़ा सा मैप की अगर वास्तविकता को थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे तो इस मैप को जरा ध्यान से देखिएगा। ये रसिया है और ये ठीक बगल में यूक्रेन है।
कैसे यूक्रेन पर अगर वो एटॉमिक बम का उपयोग करेंगे तो कहां से संभव है कि यूक्रेन पर आप परमाणु बम से युक्त मिसाइलों का अगर आप ध्वस्तीकरण करते हैं, यहाँ पर विध्वंस देते हैं, तो इसके नेगेटिव प्रभाव रसिया पर भी पड़ने वाला है। हालांकि बेसिकली रसिया की आबादी उतनी घनी नहीं है तो हो सकता है थोड़ा बहुत कम प्रभाव पड़े, लेकिन युद्ध का जो स्वरूप है वो कभी भी परमाणु बम नहीं रहा है। ये बात मान के चलना, इसे युद्ध परमाणु बम को या जो घातक जनसंहारक युद्धास्त्र होते हैं इनको बुद्ध का हथियार माना जाता है। एटॉमिक बम जो है वो शक्ति संतुलन स्थापित करता है। सोचकर देखिए कि अगर आज यूक्रेन के पास परमाणु बम होता तो क्या रसिया की हिम्मत थी ऐसा करने की? जवाब है नहीं। क्यों? क्योंकि भारत और पाकिस्तान का उदाहरण आप ले सकते हैं, भारत और चाइना का उदाहरण आप ले सकते हैं कि चाइना कितना भी मजबूत ताकतवर है, लेकिन भारत के समक्ष उसकी इसलिए नहीं चलती क्योंकि भारत के पास भी परमाणु शक्ति क्षमता है। और भारत पाकिस्तान पर एटॉम हमले क्यों नहीं करता? क्योंकि पर, पर पाकिस्तान भी क्या है, परमाणु शक्ति से संपन्न है, यानी कि शक्ति संतुलन की स्थापना है। तो युद्ध की स्थितियां क्यों बनी, आप देख पा रहे हैं कि शक्ति संतुलन है ही नहीं। यहां पर यूक्रेन के पास एटॉमिक पावर नहीं है और यहां पर रसिया दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एटॉमिक नेशन है। तो सीधी सी बात है सर, ताकत के तौर पर बहुत क्षमतावान है, ताकत के तौर पर ये उतनी क्षमतावान नहीं है। नाटो और अन्य सेनाओं ने इनको कहा था या अन्य देशों ने इनको कहा था कि हम आपका साथ देंगे। हालांकि अगाहे बेगाहे या प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तरीके से साथ भी मिल रहा है, लेकिन इन राष्ट्र के नागरिकों और इनके जो सैन्य अधिकारी हैं या इनके सैनिक हैं, उनकी जिंदादिली यह है कि अभी तक तीन चार पांच दिन हो गए, छठवां दिन होने वाला है, अभी भी ये युद्ध लड़ रहे हैं और कहीं ना कहीं बैठकों का एक दौर समाप्त हो चुका है जो कि बेनतीजा रही है और दूसरी बैठक के लिए मंच सज चुके हैं। ऐसा अनुमान है कि बैठक के जरिए शांति समझौते किए जा सकते हैं और अंततः मामला वहीं तक सीमित रहेगा और इतना ही होना भी चाहिए। तृतीय विश्व युद्ध की कोई अवधारणा ना बने तो ज्यादा बेहतर है। खैर, इन मुद्दों को लेकर के हम आपको डिफेंस टेक्नोलॉजी की तरफ ले चलते हैं और नजर डालते हैं कि आखिर ये जो जनसंहारक युद्धास्त्र हैं इनकी कहानी क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, युद्धास्त्र होते क्या हैं, आखिर ये कैसे धीरे धीरे हमारे लिए या यूं कहा जाए दुनिया भर के राष्ट्रों के लिए इतने अहम कैसे हो गए आज के दौर में। अभी अब आपने कल देखा होगा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब यानी कि मोदी जी ने ये कहा कि दुनिया को या राष्ट्र के पास जितने इंडिजीनियस वेपन होंगे यानी कि राष्ट्रीयकृत हथियार होंगे या देसी हथियार होंगे, उतना ही ज्यादा राष्ट्र सशक्त होते हैं। वजह है कि हमें अन्य देशों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता, कल को क्या पता वो हमें देना बंद कर दें। इसलिए भारत सरकार यानी कि जो भारत की सरकार है, जो हमारे प्रधानमंत्री साहब, उन्होंने इस चीज को लेकर के काफी गंभीर और अहम मुद्दों पर बात की कि हमें खासकर कोशिश करनी होगी कि हमें देसी कृत तरीके से या स्वदेशी तकनीकी से अपने युद्धास्त्रों पर निर्भर होना सीखना पड़ेगा, ठीक ऐसे ही जैसे इजराइल ने अपनी निर्भरता को उचित तरीके से आगे बढ़ाया। तो इन चीजों पर हमें ध्यान देना होगा। तो युद्ध के कई मायने होते हैं और राष्ट्र की सुरक्षा और संप्रभुता को मजबूत बनाए रखने के भी कई दृष्टिकोण होते हैं। तो उन दिशाओं में आगे बढ़ते हैं और विज्ञान और तकनीकी के संकल्प को, उनकी व्यवस्थाओं को आइए समझने का प्रयास करते हैं। एक बार इस सत्र को थोड़ा सा शेयर करेंगे जिससे कि और अधिक लोग हमारे साथ जुड़े और जुड़ करके इसको समझ सकें कि आखिर युद्धास्त्र को लेकर के क्या-क्या बातें समझनी है आपको, क्या-क्या बातें जाननी है। आइए देखते हैं जनसंहारक युद्धास्त्र क्या है, ये कैसे काम करते हैं, किन व्यवस्थाओं पर इनको समझा जाए तो बेहतर होगा। तो लिखिएगा हेडिंग में जनसंहारक युद्धास्त्र। इसे अंग्रेजी में कहते हैं weapon of mass destruction, W M D, ठीक है ना। ये होते हैं, इन पर थोड़ी चर्चा कर लें, इनके बारे में जान लें तो ज्यादा बेहतर है। बेसिकली ऐसी युद्धास्त्र जो भारी जनसमूह में या अधिक जनसमूह को एक साथ विनष्ट कर दें, नष्ट कर दें, उनको हम जनसंहारक युद्धास्त्र कहते हैं। या न केवल बायोलॉजिकल यानी कि न केवल लिविंग थिंग्स बल्कि अजैविक घटकों को भी नुकसान पहुंचाते हैं, उन्हीं को हम जनसंहारक युद्धास्त्र कहते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी सी परिभाषा आप दे सकते हैं कि जो ऐसे युद्धास्त्र जो भारी जनसमूह को, ठीक है ना भैया, भारी जनसमूह को एक साथ क्षति पहुंचाएं, एक साथ क्षति पहुंचा सकें, तो उनको हम कहेंगे जनसंहारक युद्धास्त्र। बेसिकली ये न केवल लिविंग थिंग्स बल्कि नॉन लिविंग थिंग्स यानी कि जैविक और अजैविक दोनों घटकों को प्रभावित करते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर पॉइंट देंगे, जैविक और अजैविक दोनों घटकों को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं। जैविक का मतलब नदी, तालाब, ठीक है, बिल्डिंग्स, इन सभी को प्रभावित करते हैं। और जैविक का मतलब मनुष्य, पशु। ध्यान दीजिएगा, युद्ध का केवल मनुष्य के लिए नहीं होता, युद्ध की विभीषिका पशु भी झेलते हैं, ठीक है ना। पशु, पक्षी, पेड़ पौधे, इन सभी को भी ये विनष्ट करने में क्षमतावान होते हैं। तो बेसिकली ये है डब्ल्यू एंड ओ। आमतौर पर यूएनओ ऐसे हथियारों पर प्रतिबंध लगाता है, लेकिन अब यूएनओ कहाँ है आप भी देख लीजिए, हम भी देख रहे हैं। ये कहता है कि इन पर प्रतिबंध लगाए जाएं और एक तरीके से इन पर राष्ट्र कोशिश करे कि ऐसे किसी भी जनसंहारक युद्धास्त्रों का ना तो बनाएं, ना ही उपयोग करें और ना ही इनको उपयोग करने की बढ़ावे के साथ बात करें। दुनिया भर की तमाम संधियां हैं, C T B T, C V T या ऑस्ट्रेलिया समूह, ऐसे कई सारे समूह बने हैं जो इन जनसंहारक युद्धास्त्रों के विकास और इनके आयात निर्यात और इनके संग्रहण आदि पर रोक लगाने जैसे काम कर रहे होते हैं। लेकिन इनके बावजूद दुनिया के कई सारे देश इन जनसंहारक युद्धास्त्रों से लैस हैं और लैस होकर के वो युद्धगत स्थितियों में अपनी सुरक्षा को और अधिक मजबूत और पुख्ता करने के लिए इनका उपयोग कर सकते हैं या इनकी साथ इनकी आड़ में बैठ लेते हैं, जैसे भारत भी इसमें शामिल है। खैर, नजर डालेंगे कि कौन-कौन से ऐसे जनसंहारक युद्धास्त्र हैं जो बड़े खतरनाक होते हैं। ध्यान दीजिएगा, बेसिकली जो सबसे कॉमन जनसंहारक युद्धास्त्र है जो हम लोग कल्पना करते हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं, तो लिखेगा जनसंहारक युद्धास्त्र के प्रकार, ठीक है ना।
आइए देखते हैं। तो पहला जो होता है उसे बोलते हैं नाभिकीय युद्धास्त्र। क्या हो जाएगा? न्यूक्लियर वेपन हो जाएगा। और जो नाभिकीय युद्धास्त्र होते हैं ये बड़े खतरनाक होते हैं। इनमें से आप परमाणु बम की बात करते हैं, एटॉमिक बम, या इसमें आप हाइड्रोजन बम की बात करें, या आज के दौर में न्यूट्रॉन बम भी बहुत तीव्र गति से विकसित किए जा रहे हैं। तो ये सारे के सारे जो बम हैं, आ, इनको हम जनसंहारक युद्धास्त्रों की श्रृंखला में रखते हैं, क्योंकि ये भारी समूह को या भारी जनसमूह को एक साथ समाप्त करने की क्षमता रखते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे युद्धास्त्र हैं। अच्छा, कल्पना भी की गई इस बार रूस और यूक्रेन के युद्ध में एक ऐसा अनुमान लगाया गया है कि आ, कुछ ऐसे मीडिया सोर्सेस ने, मीडिया हाउसेस ने कहा कि रासायनिक हमले की संभावना भी जताई जा सकती है। तो ध्यान दीजिएगा, अगले अगर युद्धास्त्र की बात करें दूसरे, तो ये भी बड़े खतरनाक होते हैं, जिनको हम बोलते हैं रासायनिक युद्धास्त्र। क्या बोलेंगे? रासायनिक युद्धास्त्र भी होते हैं जो कि इसमें शामिल किए जा सकते हैं। और तीसरे जो होते हैं इनको हम बोलते हैं जैविकीय युद्धास्त्र, ठीक है ना, जैविकीय युद्धास्त्र के तौर पर मानते हैं। तो या आप इन्हें बायोलॉजिकल वेपन के तौर पर मान सकते हैं। तो आप चाहे जो भी लिखना चाहे तो लिख सकते हैं बायोलॉजिकल वेपन। और ये कैसे होंगे, इनको आप बोलेंगे ये है केमिकल वेपन, ठीक। तो बेसिकली तीन ऐसे नाम हैं जो आप जनसंहारक के समूह में इन्हें रख सकते हैं और ये बड़ी भारी जनसंख्या को एक तरीके से तबाही मचाते हैं। और इन्हीं में से जो अभी बातचीत चल रही है, इनका मानना है पुतिन साहब का कि हम जो हमारे एटॉमिक बम वाली मिसाइलें हैं उनको हम रेडी टू फायर कर चुके हैं। हमारा कहना है कि अगर यूक्रेन नहीं मानता तो वो उसे दगा देंगे। हालांकि ऐसा कुछ होगा नहीं, मेरा जैसा मानना है। परमाणु बम का विस्फोट करना ऐसे आम बात नहीं है, इसके लिए कई सारी संधियां हैं और इसको लेकर के रूस कभी तोड़ नहीं सकता, ऐसा नहीं करेगा वो। तो खैर एक आ, <clears throat> उनके राष्ट्रपति का आना और राष्ट्रपति का कहना एक राजनीतिक हथकंडा हो सकता है, मेरा ऐसा मानना है, क्योंकि ऐसा कहना भी नहीं चाहिए था उनको, लेकिन अब कह रहे हैं तो इस मुद्दे पर हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं और बातचीत कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इतना नोट कर लीजिए आप। आइए देखते हैं कि नाभिकीय युद्धास्त्र कैसे होते हैं, रासायनिक युद्धास्त्र कौन कौन से होते हैं और बायोलॉजिकल वेपन्स कौन कौन से होते हैं। इन दोनों के को लेकर के कौन कौन सी ऐसी संधियां बनाई गई हैं जिनको लेकर के लगातार दुनिया भर के देश फॉलो कर रहे होते हैं और भारत की दिशा दशा क्या है, इन सभी बिंदुओं पर हम लोग बातचीत करेंगे। तो नोट करिए, इतना हो गया। अवनीश तिवारी ऐसा नहीं बोलते दोस्त, है ना, ये गलत बात है जो आप कह रहे हैं। चलिए बात करते हैं। अब अगर बात की जाए नाभिकीय युद्धास्त्र की, लिखिएगा हेडिंग नाभिकीय युद्धास्त्र, नाभिकीय युद्धास्त्र।
ध्यान दीजिएगा, उन्नीस सौ उनतालीस में, 1939 में एक वैज्ञानिक हुए ऑटो होन, नाम याद है आपका? उनके दो साथी थे, उनका नाम था मेटनर और स्ट्रासमैन। ये कहानी है 1939 की, उन्नीस सौ उनतालीस की। इनके वैज्ञानिक का नाम था ऑटो होन और इनके साथी थे, उनका नाम था मेटनर और दूसरे थे स्ट्रॉसमैन। इन सभी लोगों ने मिल करके एक व्यवस्था खोजी और खास करके न्यूक्लियर फिजिक्स में इनकी क्षमताएं बहुत ज्यादा थीं और नाभिकीय भौतिकी में इन्होंने परमाणु विखंडन को लेकर के एक व्यवस्था खोजी, परमाणु विखंडन कैसे होता है, ठीक। और इन्होंने कहा कि देखो परमाणु विखंडन का मतलब यह है कि जो यूरेनियम 235 होते हैं, इन पर जब हम न्यूट्रॉन का बमबारी करवाएंगे, क्या करवाएंगे, जीरो एन वन, इसे हम क्या बोलेंगे, न्यूट्रॉन, कि जब बम्बार्डमेंट करते हैं, न्यूट्रॉन को हिट करते हैं, टारगेट करते हैं, तो ये यूरेनियम 235 थोड़ा सा स्लाइटली मूव करता है और अपनी दिशा से भटकता है और ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, ये कन्वर्ट होता है यूरेनियम 236 में और अंततः ये टूटता किसमें है, बेरियम और क्रिप्टन में। किसमें, बेरियम और क्रिप्टन में टूट जाता है कई सारे खंडों में। और इस दौरान बड़ी भारी संख्या में यहां से एनर्जी निकलती है, चूंकि इसमें मास डिफेक्ट होता है और जो द्रव्यमान की क्षति होती है, ये जो द्रव्यमान की क्षति है इस मास डिफेक्ट या क्षति के कारण अंततः ऊर्जा में परिवर्तन होता है और इसी ऊर्जा को बेसिकली इन्होंने नाम दिया परमाणु ऊर्जा। क्या कहा, परमाणु ऊर्जा कहा, यहां समझिएगा। और इसी परमाणु ऊर्जा के आधार पर या इसी का उपयोग करके आज के दौर में दो बड़े काम हो रहे हैं, एक रचनात्मक कार्य हो रहा है और दूसरा गैर रचनात्मक कार्य हो रहा है। रचनात्मक कार्यों में जो सबसे महत्वपूर्ण मसला है उसको समझिएगा, जो इसका रचनात्मक कार्य है परमाणु ऊर्जा का वो क्या है, तो वो है परमाणु रिएक्टर बनाना। क्या बनाना, एटॉमिक रिएक्टर का निर्माण कर देना। जितने भी परमाणु भट्टियां बनी हैं जिससे कि हम ऊर्जा प्राप्त करते हैं, वो सब इसके कैसे कार्य हैं, रचनात्मक कार्य हैं। लेकिन एक विध्वंसक कार्य बना, यानी कि गैर रचनात्मक कार्य बना, वो क्या रहा, तो जो विध्वंसक कार्य रहा उसको ध्यान दीजिएगा, इससे दुनिया के लोगों ने इस तकनीकी का उपयोग करके क्या बना डाला, परमाणु बम बना डाला। अब देखिए कहानी यहीं से कन्वर्ट होती है। उन्नीस सौ बयालीस, 1942 में इटली के एक शरणार्थी थे और भागे भागे गए अमेरिका। अमेरिका के शिकागो विश्वविद्यालय में उनको नौकरी मिली और प्रोफेसर बन गए।
और 1942 में उन्होंने, मान के चलना, जो मैं आपको कहानी समझा रहा हूं उसको सोचिएगा और अच्छे सुनिएगा, 1942 में यानी कि 1942 में उन्होंने दुनिया की पहली एटॉमिक रिएक्टर बनाया, परमाणु भट्टी बनाई। उसका नाम था, उन वैज्ञानिक का नाम था एनरिको फर्मी। क्या नाम था? एनरिको फर्मी नाम था इनका, ठीक है भैया। और ये इटली के शरणार्थी थे। कहाँ गए थे? यूएसए गए थे। और यूएसए में शिकागो विश्वविद्यालय है, ये वही शिकागो है जहां पर हमारे जो स्वामी विवेकानंद जी हैं पहली बार धर्म संसद में गए थे, सम्मेलन में। उसी शिकागो की कहानी है, समझिएगा यहां पर। और जो विध्वंसक कार्य हुआ, ये कार्य 1939 के कई सालों बाद sir open, sir J Oppenheimer करके एक वैज्ञानिक थे अमेरिका के, 1945 जुलाई महीने में दुनिया का वो दौर मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, यहां तक आगे लिखिएगा और आगे बढ़ाता हूं मैं। उम्मीद है कि यहां तक बातें आपको समझ में आ रही होगी तो अच्छी बात है, और नहीं आ रही तो कोई अच्छी बात नहीं है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कहानी समझिएगा कि 1939 में परमाणु विखंडन के बारे में दुनिया को पता चलता है, ठीक है ना। और परमाणु विखंडन के बारे में जो दुनिया जानती है, तो इसी का सहारा लेकर के अमेरिका के एक वैज्ञानिक थे, उनका नाम था सर जे ओपेनहीमर, ओपेनहीमर। और ये ऐसे पहले व्यक्ति बने जिन्होंने इस तकनीकी का सहारा लेकर के दुनिया का पहला परमाणु बम बना दिया, पहला परमाणु बम बना दिया। ये तारीख कैसी थी? ये तारीख थी 16 जुलाई सन 1945। क्या था? ध्यान दीजिएगा, 16 जुलाई सन 1945। आज भी ये दौर देखिएगा, 16 जुलाई 1945, आज भी सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था, यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध अभी भी सक्रिय तौर पर आगे बढ़ रहा था। और जापान जैसे देश बिल्कुल अंतहीन अवस्था में थे। अमेरिका में बम बना दुनिया का पहला ये। अमेरिका को पता था कि हमें वैश्विक महाशक्ति बननी है। रूस को बिना बताए, तारीख जुलाई के बाद अगस्त आता है और सबको सबको पता है नया नया बम बना है, दिखाना भी है मार्केट में। और इस आधार पर इन्होंने 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945, 1945 को जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर बैक टू बैक एक दो तीन दिन के अंतराल पर परमाणु बम दाग दिया। और ये परमाणु बम दागने की पहली और अंतिम घटना है। अभी तक इसके अलावा कहीं भी एटॉमिक बम का उपयोग नहीं किया गया है। तब से लेकर के यानी कि 1945 से लेकर के उसके बाद सोवियत संघ भी अपने यहाँ एटॉमिक बम को लेकर के आगे बढ़ा और जब सोवियत संघ के पास परमाणु बम आ गया और सोवियत संघ का मतलब रूस, पुराना वाला सोवियत संघ जब टूटा तो उसका रूस बचा है, यूएसएसआर के तौर पे उसे जानते हैं। दुनिया में सोवियत संघ और यूएसए के राष्ट्रपतियों के बीच हॉटलाइन व्यवस्था की गई कि भाई देखो परमाणु बम को लेकर के अगर हम में से कोई इसे दागता है तो एक दूसरे से हम लोग बातचीत करेंगे। उसके बाद फिर और चीजें आगे बढ़ती गई। दुनिया के कई सारे देशों ने एटॉमिक बम पर अपने रिसर्च की और उसको आगे बढ़ाया, जैसे भारत और पाकिस्तान भी शामिल है। 1970 के दशक में श्रीमती इंदिरा गांधी के जमाने में भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कर डाला और ऑपरेशन या स्माइलिंग बुद्धा के नाम से उसे जाना गया। फिर पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी के जमाने में दूसरी बार बैक टू बैक पांच एटॉमिक रिएक्टर या एटॉमिक बम के परीक्षण किए गए और ऑपरेशन शक्ति के तौर पर इसे जाना गया। और इस तरह से दुनिया के देशों ने भारत को एटॉमिक रिएक्टर या परमाणु बम के साथ शक्ति संपन्न राष्ट्र के तौर पर स्वीकार कर लिया। हालांकि शुरुआती दौर में कई सारी ऐसी समस्याएं हुई, कई लोगों ने कई जगहों से प्रतिबंध मिले, कई जगहों से क्या हुआ, लेकिन धीरे धीरे हमारी जो वैदेशिक रणनीति है उनको व्यापक तरीके से प्रसार देते थे, मामला क्लियर हो गया। और इस आधार पर दुनिया में कई सारे देशों के पास आज के दौर में यह खतरनाक परमाणु बम मौजूद हो चुका है। इसका उपयोग इतना घातक होता है कि इसके अगर 10-20 टन की बात करें तो ये न केवल छोटी एरिया में बल्कि बड़ी एरिया में बहुत बड़ी दुर्घटना क्रिएट कर सकता है। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको समझाऊं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे और आपको फिर हम ले चलेंगे। सर, जब बर्लिन की दीवार गिर सकती है तो यूक्रेन को कम समझना भूल होगी। अब अच्छी बात है, आप लोग इतने बड़े अच्छे इंसान हैं और समझदार हैं, तो इस चीज़ को ठीक है, अच्छी बात समझिए, पढ़िए, ठीक है ना। इसमें एक श्रृंखलाबद्ध चेन रिएक्शन हो जाता है जिसको नियंत्रित करने के लिए फिर ये अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन होता है, इसमें कोई रिएक्शन कंट्रोल नहीं होता, लगातार चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, और जब तक उसमें फ्यूल है तब तक वो जलता रहेगा, ठीक है ना। तो ये तरीके होते हैं और इसको हमने पहला एटॉमिक रिएक्टर माना। इसके बाद फिर नाभिकीय संलयन की व्यवस्थाएं आई और आज के दौर में परमाणु बम के साथ साथ, ठीक है ना, परमाणु बम के साथ साथ आज के दौर में थर्मोन्यूक्लियर हथियारों का भी एक दौर आ चुका है। और ये जो थर्मोन्यूक्लियर हथियार होते हैं ये इससे और अधिक ज्यादा घातक हो चुके हैं, जिसको हम बोलते हैं हाइड्रोजन बम, ठीक है ना। हालांकि हमारे भारत देश के पास ये बम नहीं है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और दूसरे को हम बोलते हैं न्यूट्रॉन बम। ये दोनों ऐसे बम हैं जो कि मान के चलना कि परमाणु बम की तुलना में ये तो 1000 गुना ज्यादा क्षमतावान है हाइड्रोजन बम। अगर इसका विध्वंस हो गया तो बड़ी आ, कहते हैं ना कि पूरी की पूरी लेन खत-, खत्म हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। क्या इंसान, क्या मनुष्य, मतलब कि पक्षी, पशु, बिल्डिंग्स, नदियां, तालाब, झरने, पोखर सब समाप्त हो जाएंगे। तो ये और घातक बम है हाइड्रोजन बम। न्यूट्रॉन बम और अधिक घा-, घातक हो चुके हैं आज के दौर में। हालांकि भारत के पास आज के दौर में हमारे पास केवल एटॉमिक बम है और ये भी एक तरीके से बड़ी क्षमतावान चीजें होती हैं। तो ये एक न्यूक्लियर फ्यूल रहा जो मान के चलना कि बड़ा घातक असर डाला। इससे जानते हैं जब किसी एरिया में एटॉमिक बम दगता है तो टेन की पावर सेवन अंश सेल्सियस ये तापमान क्रिएट होता है, टेम्परेचर। और साथ ही साथ, आ, गामा रेज, ठीक है ना, अल्ट्रावायलेट यूवी रेज, तो ऐसी खतरनाक जो, आ, विकिरण होते हैं उनका प्रसार होता है। इसमें न केवल लोग मरते हैं बल्कि लाखों की संख्या में अपंग भी होते हैं और इनका प्रभाव पीढ़ियों दर पीढ़ियों तक बना होता है। तो इसकी भयावहता के स्तर को आप समझ सकते हैं कितना भयावहता का स्तर है ये। यही वजह है कि दुनिया के देश इन खतरनाक जनसंहारक युद्धास्त्रों के उपयोग से बचते हैं। और मुझे लगता है कि पुतिन साहब को इन खतरनाक युद्धास्त्रों की बातचीत नहीं करनी चाहिए और इस युद्धास्त्र से बचना चाहिए। भारत और पाकिस्तान, चाइना, ये तमाम देश इसी युद्धास्त्र के बल पर आज स्वयं में शक्ति संतुलन की स्थापना संभालते हुए धीरे-धीरे अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ा रहे हैं। समझ गए? तो ये पूरा मसला था। आइए बढ़ चलते हैं और लगे हाथ बात करते हैं कि क्या इन युद्धास्त्रों के अलावा भी कुछ युद्धास्त्र होते हैं क्या? बिल्कुल, जनसंहारक युद्धास्त्रों को और दो कैटेगरी में समझा गया है, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। पहली कैटेगरी है जिसे हम बोलते हैं रासायनिक युद्धास्त्र। ये क्या होते हैं? रासायनिक युद्धास्त्र की चर्चा कैसी है, ठीक, या केमिकल वेपन के तौर पर कहते हैं, चाहे वो पहला विश्व युद्ध हो यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वार हो, और चाहे वो दूसरा विश्व युद्ध हो यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वार हो, दोनों विश्व युद्ध में आमतौर पर यह जरूर देखा गया कि कहीं ना कहीं पहले और दूसरे दोनों में केमिकल वेपन के उपयोग किए गए। अब वो अलग बात है किसमें किस स्तर के रहे, लेकिन दोनों में इसके प्रॉपर तरीके से आ, एक ये बात मान के चलना कि इसके साक्ष्य मिलते हैं कि दोनों में हमने इस केमिकल वेपन का उपयोग किया है। ये क्या होते हैं, ध्यान दीजिएगा। दरअसल ये जो ऐसे रसायन होते हैं, विशेष तरह के ऐसे घातक रसायनों का इसमें उपयोग किया जाता है, ठीक। अब वो फार्मूला तो मुझे नहीं पता, आपको भी नहीं पता होना चाहिए, ठीक है ना, और जानकारी की कोई आवश्यकता भी नहीं है। और इनके उपयोग से जब ये हमारे प्रत्यक्ष संपर्क में आते हैं अथवा हम इनके अप्रत्यक्ष संपर्क में हो तब भी ये अपना प्रभाव डाल देते हैं। और ऐसा करके ये क्या क्या करेंगे, पहली बात तो आ, गंभीर क्षति पहुंचाते हैं, ठीक है ना। गंभीर क्षति का मतलब है कि जैसे कि जलन पैदा कर सकते हैं, इसके अलावा विकलांगता पैदा कर सकते हैं शरीर में, ठीक है ना। और साथ ही साथ ये मृत्यु के कारक भी होते हैं, ठीक है।
तो बेसिकली दो तीन तरीके हैं इनके जिनका लोग उपयोग कर लेते हैं। अच्छा, कौन-कौन से होते होंगे, कैसे कैसे होते होंगे? बहुत पुराने जमाने में एक केमिकल आता था जिसका नाम था क्लोरोफॉर्म। नाम सुना है? सुना ही होगा। बहुत पहले जब ऑपरेशन थिएटर में हमारे पास एनेस्थीसिया की वो तमाम बातें नहीं थी, यानी कि हम एनेस्थीसिया के अच्छे विकल्प हमारे पास नहीं थे, तो हमारे ऑपरेशन थिएटर में जहां पर डॉक्टर ऑपरेशन करते थे वहां पर C H C L three, इसे हम कहते हैं क्लोरोफॉर्म, रखा होता था। तो हम क्या करते थे, रोगी को क्लोरोफॉर्म सूंघा देते थे और फिर वो थोड़ी देर बाद क्या होता, बेहोश हो जाता था। तो एक और यहां पर पॉइंट जोड़ सकते हैं कि बेहोशी भी आ जाती है, हालांकि यहां तो मैंने लिख दिया था गंभीर क्षति, तो ये उसी में शामिल हो जाएगा। और जब उसकी बेहोशी या वो अनकॉन्शियस हो जाता है तो ऐसी दशा में मान के चलें कि उसका फिर ऑपरेशन होता था। लेकिन अब क्लोरोफॉर्म का उपयोग करके जिस मरीज को, रोगी को बेहोश किया गया है, वो कब होश में आएगा इसका कोई अता पता नहीं होता था। कल आ जाए, परसों आ जाए, तीन दिन बाद आ जाए, या आए ही ना, ये मुश्किलें होती थी। तो बेसिकली अगर आप रासायनिक हथियारों की बात करते हैं तो यहां से आप उदाहरण दे सकते हैं। आपने फिल्मों में खूब देखा होगा हाइड्रोजन साइनाइड यानी एच सी एन का उपयोग करते हुए जब विलन पकड़ा जाता है, जब उसके लोग पकड़े जाते हैं तो बातें कबूल ना दें इसके लिए वो तुरंत चट कर लेते हैं और थोड़ी ही देर बाद उनका देहांत हो जाता है। आपने जहर खाते हुए लोगों को देखा होगा या किसी एक दूसरे को जहर देते हुए देखा होगा। तो ये सब क्या है? ये सब रसायन ही है जिनका उपयोग करें। 2015-16 की एक घटना मुझे याद आ रही है, आपको याद होगा। दो कोरिया हैं, एक है उत्तर कोरिया, एक है दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया डेवलप कोरिया है, उत्तर कोरिया बदमाश वाली है, आपको याद होगा। किम जोंग उन उनके शासक हैं। किम जोंग उन के भाई थे किम जोंग निम करके। आ, मलेशिया में एक कुआलालंपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, वहां पर बैठे थे। अचानक एक महिला आती है, हाथ में पीले रंग का कोई ग्लव्स में पीले रंग का कोई केमिकल था और किम जोंग निम के चेहरे पर ऐसे लगा देती है। थोड़ी ही देर बाद किम जोंग उनके भाई, जो कि बड़े भाई थे, वो छटपटाहट के साथ वहीं पर अपना प्राण त्याग देते हैं। जब बाद में एजेंसियों ने जांच की तो पता चला कि ये कोई नर्व एजेंट है और नर्व एजेंट के घातक प्रभाव इतने ज्यादा हैं कि त्वचा पर लगाते ही ये ब्रेन को हाईजैक कर दिया, ब्रेन को डिस्ट्रॉय कर दिया। तो ये इतना घातक था।
तो इस तरह की कई सारी बातें हुई हैं। सीरिया युद्ध में सरीन गैस को लेकर के देखा गया, mustard gas world war one, world war two में खूब चली। तो ऐसे जो उदाहरण हैं आपके सामने, ये केमिकल वेपन के तौर पर आते हैं। दुनिया भर में कई देशों में इस तरह की बातें उठी कि रासायनिक हथियारों का उत्पादन और भंडारण जैसी बातें उठी, लेकिन इस पर समय समय पर प्रतिबंध भी लगाए गए। हालांकि भारत किसी भी तरह के रासायनिक हथियारों के उत्पादन, भंडारण और आयात निर्यात पर अपना सपोर्ट नहीं करता और ना ही हमारे पास किसी भी तरह का रासायनिक हथियार मौजूद है। रासायनिक हथियार निषेध संधि भी है, जिसमें आज के दौर में दुनिया भर के डेढ़ सौ से अधिक देश हस्ताक्षर कर चुके हैं और उनका ऐसा मानना है कि वो किसी तरीके से रासायनिक हथियार के उपयोग को बढ़ावा नहीं देंगे। तो आइए देखा जाए कि कौन-कौन से ऐसे हथियार थे जिन्होंने बड़ा घातक असर डाला और इनके कई सारे ऐसे नाम आए जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो आइए एक एक करके हम देखते हैं और समझाते हैं, ठीक है ना। चलिए, एक आया नर्व एजेंट करके, ठीक है ना। पहला जो देखिए प्रमुख प्रकार के रासायनिक हथियार, प्रमुख प्रकार के रासायनिक हथियार, क्लियर, इस पर बातचीत करते हैं। पहला आया जो रहा उसे हमने कहा नर्व एजेंट। ये कैसे रहे? दरअसल ये ऐसे रासायनिक हथियार हैं जो सीधे ब्रेन पर असर डालते हैं, यानी कि जो हमारा न्यूरॉन सिस्टम होता है ना, न्यूरॉन सिस्टम, उसको ये तोड़ देते हैं या उसको ब्रेक कर देते हैं और सीधे तौर पर इंसान की मृत्यु हो जाती है। ठीक, अगर इनके टच में आया गया तो मान के चला मृत्यु निश्चित है। कई सारे ऐसे नाम हैं इसमें। आपने वी एक्स नर्व एजेंट के बारे में सुना है तो ठीक है, नहीं तो लिख सकते हैं जैसे वी एक्स नर्व एजेंट, ये वही कहानी है जिसको उनके चेहरे पर लेपा गया था। आपने नाम सुना होगा सरीन गैस के बारे में, ठीक, सरीन गैस, ये ऐसे नाम हैं जो हमारे ब्रेन को डिस्ट्रॉय करते हैं, हमारे मस्तिष्क को ये तोड़ देते हैं और हम फिर सोचने समझने की क्षमता कमजोर कर बैठते हैं और हमारी मृत्यु हो जाती है। इसके अलावा ब्लिस्टर एजेंट है, ये कैसे होते हैं ध्यान दीजिएगा। दूसरे होते हैं ब्लिस्टर एजेंट, ये उतने घातक तो नहीं होते, ब्लिस्टर एजेंट होते हैं ये, ये ज्यादा घातक नहीं है, लेकिन इनका काम क्या है, कैसे करते होंगे काम ये? दरअसल ये शरीर पर फफोले पैदा करते हैं, ठीक है ना, इनके संपर्क में आने फफोले पैदा करेंगे, जलन पैदा करेंगे, ठीक। क्या क्या होते हैं, जैसे आपने मस्टर्ड गैस का नाम सुना होगा, ये वर्ल्ड वार में खूब यूज हुई थी मस्टर्ड गैस, ये जलन पैदा करती है, ससील फफोले पैदा कर देती है, तो इसको हम ब्लिस्टर के तौर पर जानते हैं, जो आपका दूसरा महत्वपूर्ण मसला रहा, ठीक है ना। इसके अलावा पल्मोनरी एजेंट और ब्लड, ब्लड एजेंट करके दो और महत्वपूर्ण एग्जाम्पल आपको रासायनिक हथियारों में मिल जाएंगे। कौन से हैं? पल्मोनरी, केमिकल एजेंट है ये। ये क्या होते हैं? दरअसल जो पल्मोनरी केमिकल एजेंट होते हैं, इनका जब उपयोग किया जाएगा तो ये बेसिकली हमारा जो लंग सिस्टम है, ठीक है ना, लंग सिस्टम होता है, इसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और इसका सबसे बेसिक एग्जांपल है वो है C H C L three, इसे हम कहते हैं क्लोरोफॉर्म। अब किसी क्षेत्र में या किसी विशेष क्षेत्र में जानबूझ करके क्लोरोफॉर्म का छिड़काव कर दिया गया, ऐसा करने के बाद उस एरिया के लोगों में बेहोशी आ गई। और आपको पता है कि अगर क्लोरोफॉर्म होता क्या है, जब ये सनलाइट में आता है ना, सनलाइट के साथ जब रिएक्शन करने लगता है तो बड़ी घातक गैस बना देता है, इसको बोलते हैं फास्जीन, नाम सुना होगा, फास्जीन गैस बना देता है। और ये गैस जो होती है इसके संपर्क में आने पर इंसान मृत्यु की तरफ भाग जाता है, है ना। तो एक तरीके से बड़ा ये नेगेटिव पॉइंट है और आप इसे पॉइंट दे सकते हैं कि chloroform such act as a pulmonary agent, और अगर ये तरीका ज़्यादा बढ़ाया गया इसको तो उस पूरी एरिया में फास्जीन गैस क्रिएट हो जाएगी और इंसान मारे जाएंगे। अक्सर कभी-कभी आपने देखा होगा या आपने सुना भी होगा, कई सारी ऐसी घटनाएं हुई हैं कि ढेर सारे एक कमरे में ढेर सारे लोगों को बंद करके क्लोरोफॉर्म डाल दिया गया, फास्जीन गैस बन गई, सब दम घुट के मर गए। तो दम घुट के मरने की जो कहानी है वो इन्हीं से होती है, ये खतरनाक गैसेस क्रिएट हो जाती हैं, ठीक है ना। इसके अलावा एक ब्लड एजेंट भी आता है, तो अगला या लास्ट आप लिखेंगे जो कि आपके रासायनिक हथियारों में, उसको हम बोलते हैं ब्लड एजेंट। ये क्या होते हैं? ये दरअसल सीधे तौर पर हमारे ब्लड में रिएक्ट करते हैं और इनके लिए एक ही मात्र कहानी है, वो है मृत्यु, यानी कि इनके संपर्क में आने पर मृत्यु हो जाए। आपने हाइड्रोजन साइनाइड के बारे में सुना होगा, ठीक है ना, ये वही फिल्मी कहानी है जो आप कई सालों से पढ़ते आए हैं। हाइड्रोजन साइनाइड कहते हैं ना कि आज तक इसका कोई स्वाद नहीं बता पाया, क्योंकि जैसे इसको टच किया वैसे मृत्यु, हालांकि इसका स्वाद हल्का सा कसैला होता है, इसके बारे में जानकारी मिल चुकी है, लेकिन ये भी एक खतरनाक तरीका होता है। तो आप इसे नोट कीजिएगा। और ये तमाम ऐसे रासायनिक हथियार रहे हैं जो कि लगातार इनका उपयोग किया जाता रहा है और लोग इसके बारे में जानते भी रहे हैं। तो उन्नीस सौ तिरानवे में केमिकल वेपन कन्वेंशन आता है और उन्नीस सौ संतानवे में रासायनिक हथियार निषेध संधि प्रभावित हो जाती है, ठीक है ना। आज के दौर में एक सौ तिरानवे ऐसे देश हैं, तो दो तीन सन आपको याद रखना है कि नाइनटीन नाइंटी थ्री में, ठीक है ना, केमिकल वेपन कन्वेंशन C W C आता है और इसमें लोग दुनिया के देश शामिल होते हैं और फिर कहते हैं कि अब रासायनिक हथियारों का इस तरह के जो पीछे हमने पढ़ाए आपको, इसका उपयोग अब नहीं करेंगे। और इसको लेकर के उन्नीस सौ संतानवे में, नाइनटीन नाइंटी सेवन में रासायनिक हथियार संधि निषेध, क्या आया? रासायनिक हथियार संधि निषेध करके यहाँ पर या निषेध संधि आई, जिसका उद्देश्य ही था कि हम दुनिया के तमाम देश इस तरह के हथियारों का कभी भी न तो उत्पादन करेंगे और ना ही इसका उपयोग। इसी 1997 से प्रभावी हुई। आज के दौर में दुनिया के एक सौ तिरानवे देश ऐसे हैं जो इस संधि में स्वयं को शामिल किए हुए हैं और वो कहते हैं कि भाई हम इसमें शामिल हैं तो इस तरह से किसी भी तरह से केमिकल वेपन का उपयोग हम नहीं करेंगे। और भारत भी इसमें शामिल है और कोशिश करता है कि वो किसी भी तरह से रासायनिक हथियार का उपयोग ना करे और करता भी नहीं है। तो ये तमाम बातें रही रासायनिक हथियार को लेकर के। अब थोड़ी हम लोग बायोलॉजिकल वेपन की बात कर रहे हैं। अगर हम बातचीत कर ही रहे हैं, चूंकि ये एक ऐसा मुद्दा है जो उठा है अब हाल फिलहाल में, तो हम जनसंहारक युद्धास्त्रों पर लंबी पकड़ बना रहे हैं अपनी। तो तीसरा जो तरीका होता है वो बायोलॉजिकल वेपन का होता है, जो कि और रेयरेस्ट ऑफ रेयर है, यानी कि बायोलॉजिकल वेपन की बात करें, ये कैसे होते हैं। हालांकि बस पढ़ाना भरी है, हमारी कोई मंशा नहीं है कि इस तरह के रासायनिक युद्धास्त्रों का, बायोलॉजिकल युद्धास्त्रों का या किसी भी तरह से रासायनिक युद्धास्त्रों का या नाभिकीय युद्धास्त्रों का उपयोग रूस यूक्रेन पर करे या यूक्रेन रूस पर करे, ऐसा ईश्वर न करे करे और दुनिया के तमाम देश हैं उनको मानना चाहिए कि ऐसा वो ना करें। ठीक, तो ये तमाम बातें हैं और उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा। खैर, बायोलॉजिकल वेपन की बात करते हैं, ये कैसे होते हैं। अभी जब कोविड नाइन्टीन आया था, ठीक है ना, तो लोगों ने, दुनिया के तमाम देशों ने ये कहा या लोगों ने कहा कि इसे जानबूझकर बनाया गया है और आ, कहा गया कि जो चाइना का वुहान है, वहां पर जो लैब है उसी वुहान में, उसी लैब में से क्रिएट किया गया और इसे फैला दिया गया। बेसिकली अभी तक तो पता नहीं चल पाया कि ये फैला कहाँ से, ये सच्चाई है। खैर बाद में जांच हुई तो पता चला कि नहीं, ऐसा नहीं है, ये एक प्राकृतिक वायरस है जो कि लोगों को परेशान कर रहा है। तो हम कह सकते हैं कि जो रासायनिक, जो जैविक हथियार होते हैं वो क्या होते हैं, तो कह सकते हैं कि बैक्टीरिया या वायरस, ठीक है ना, मान के चलना कि जो सूक्ष्म जीव हैं, जैसे मान के चलना कि बैक्टीरिया है, ठीक है ना, तो बैक्टीरिया हो गया या वायरस हो गया, ठीक, या फंगस हो गया, तो इन सभी को जानबूझ करके, ठीक है ना, यानी कि आप क्या करो, इनको कलेक्ट करिए और जानबूझ करके कोई जो नेगेटिव व्यक्ति है या कोई जो दुश्मन देश है वो किसी दूसरे देश के ऊपर क्या करे या किसी क्षेत्र पर क्या करे, फैला दे, जिससे कि उस पूरे देश या क्षेत्र के लोग क्या हो जाए, गंभीर बीमारियों से पीड़ित हो जाए। भाई कोविड नाइन्टीन फैला, पूरा भारत परेशान, पूरी दुनिया परेशान हुई। अब ऐसी कोई जानबूझ करके बीमारी फैला दी जाएगी तो पहले इंसान बीमारी ठीक करेगा, लड़ेगा, वो तो पहले बीमारी ठीक करेगा। तो इसे हम जनसंहारक युद्धास्त्रों में बड़ा बड़ी जगह देते हैं कि अगर बायोलॉजिकल वेपन अगर फैल गए तो फिर उस एरिया को सही करना, उसको स्वस्थ के तरीके से लेके आना बड़ा मुश्किल होता है। तो ये है जानबूझ करके फैलाए गए जनसंहारक युद्धास्त्र। बेसिकली इनको हम दो हिस्सों में बांट लेते हैं, कौन कौन से होते हैं? एक होते हैं पैथोजन, क्या होते हैं, इनको हम रखते हैं पैथोजन, और एक होते हैं जिनको हम बोलते हैं टॉक्सिक बायोलॉजिकल वेपन के तौर पर, ठीक है ना। तो दो नाम होते हैं जिनके बारे में आइए बातचीत कर लेते हैं। जो टॉक्सिक बायोलॉजिकल वेपन होते हैं वो बड़े खतरनाक होते हैं, ठीक है ना। देखिएगा, एक होते हैं टॉक्सिक बायोलॉजिकल वेपन और एक होते हैं पैथोजन, ठीक है ना। इनके बारे में थोड़ी बातचीत करनी है। जो टॉक्सिक बायोलॉजिकल वेपन होते हैं ये कैसे होते हैं और जो पैथोजन ये कैसे होते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये खतरनाक होते हैं, इनका इलाज संभव नहीं है, ध्यान दीजिएगा, इनका इलाज क्या है, संभव ही नहीं है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और जो पैथोजन होते हैं ये सामान्य होते हैं और इनका इलाज संभव होता है, ठीक है ना। इनका इलाज क्या है, संभव है। जैसे कि मान के चलना नॉर्मल सर्दी खांसी जुकाम किसी एरिया में फैल गया, छोटे वायरस आ गए, तो उनको लेकर के हम मान सकते हैं कि वो पैथोजन है। और ऐसे जो कि कोविड नाइन्टीन जैसे हो गए या कुछ ऐसे वायरस आ गए जिनका इलाज ही संभव नहीं, बड़ी भारी जनसंख्या में लोग मारे जा रहे हैं, तो उनको हम क्या बोलेंगे, उनको हम टीबीडब्ल्यू कहते हैं, टॉक्सिक बायोलॉजिकल वेपन के तौर पर मानते हैं। तो ये दो एग्जाम्पल आपके पास रहे, इनको नोट कर लीजिएगा और बेसिकली इसको समझना चाहिए आपको, ठीक। आइए बढ़ लेते हैं। यहाँ तक उम्मीद है कि आपने काफ़ी अच्छे तरीके से समझा होगा इसको कि ये जनसंहारक युद्धास्त्र कैसे होते हैं, किस आधार पर नेगेटिव पॉइंट हमारे लिए खड़ा करते हैं, ठीक है ना। बायोलॉजिकल वेपन को रोकने के लिए भी इस पर संधि आई और 1972 में बायोलॉजिकल वेपन ट्रीटी आई और इसको 1975 में आ, पूरी तरह से आगे बढ़ाया गया। तो लिख सकते हैं कि बायोलॉजिकल वेपन ट्रीटी, ठीक है ना, कब आई, 1972 में आई और इसको लागू किया गया 1975 में, ठीक है ना। और आज के दौर में इसमें कुल एक सौ तिरासी देश हैं और जिनमें से अपना भारत भी शामिल है, ठीक, अपना इंडिया इसमें शामिल है। तो इस बात को ध्यान दीजिएगा। उम्मीद है और लोगों से ऐसा अनुमान भी लगाया जाता है कि इस तरह के रासायनिक हथियारों का उपयोग ना हो। दुनिया भर में एक समूह है जिसको कहते हैं ऑस्ट्रेलिया समूह, आपने सुना होगा नाम। ये समूह जो होता है किसी भी तरह से रासायनिक हथियारों के और जैविक हथियारों के उत्पादन और इसके उपयोग और आयात निर्यात पर पूरी तरह से रोक लगाता है। तो ये तमाम बातें नहीं जो कि आज के इस पूरे सत्र में रहा है और उम्मीद है कि आपने समझा होगा कि आखिर बायोलॉजिकल वेपन या जनसंहारक युद्धास्त्र क्या होते हैं। और इस पूरे सत्र में हमने इसे ही शामिल किया था और आज के लिए इतना ही रहा। हम अगले सप्ताह फिर मुलाकात करेंगे इस महत्वपूर्ण सुर्खियों के साथ। तो दीजिएगा इजाजत, ढेर सारा नमस्कार, thank you.